जय माता की दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया 22 मार्च से नवरात्रा आरंभ हो रहा है। दोस्तों, जैसे कि हमारी एक चॉइस होती है कि हमारा बर्थडे है तो हम ये चीज़ खाएंगे, या दीपावली का पूजन है तो हम ये खाएंगे, होली पर हम गुजिया खाते हैं। उसी तरीके से नवरात्रि के 9 दिन में माता रानी को भी अलग-अलग प्रकार का भोग लगाया जाता है। वह आप यदि अरेंज नहीं कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, क्योंकि जो चीज़ मन से की जाती है वो फिर कुछ भी हो माता रानी को स्वीकार है। पर आप यदि अरेंज कर सकते हैं तो मैं आपको 9 दिनों के 9 भोग ये बता रही हूँ कि 9 दिन में माता रानी को कौन-कौन सा भोग लगाया जाए। मैं आपको वेल इन एडवांस ये वीडियो दे रही हूँ जिससे कि आप पूरा इसका इंतज़ाम कर सकें। तो दोस्तों, हम लोग सबसे पहले 22 मार्च प्रतिपदा शैलपुत्री माता का दिन होता है और उस दिन उनको जो भोग लगाया जाता है, रोगों से मुक्ति पाने के लिए गाय के घी से बनी हुई चीज़ों का भोग लगाया जाता है या फिर सफ़ेद चीज़ों का भोग उस दिन उनको लगाया जाता है। द्वितीया को माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा होती है और माँ ब्रह्मचारिणी के को जो भोग लगाया जाता है वो इसलिए लगाया जाता है कि उससे हमारी लंबी उम्र हो। तो वो जो भोग है वो है मिश्री चीनी और पंचामृत का भोग लगाया जाता है। तृतीया पर माँ चंद्रघंटा को भोग जो लगाया जाता है वो इसलिए लगाया जाता है, जो भी भोग लगाया जाता है कि हमें दुखों से मुक्ति मिले, हमारे जो भी दुख हैं उनको वो हर ले। तो इसके लिए उनको दूध या दूध से बनी हुई चीज़ों का भोग लगाया जाता है। चतुर्थी के दिन माँ कूष्मांडा को मालपुए का भोग लगाया जाता है और उनसे ये प्रार्थना की जाती है कि वो हमारी बुद्धि को तेज़ करें और हमारे अंदर डिसीजन का पावर बढ़ाएं, किसी बात को निर्णय लेने की शक्ति हमारे अंदर बढ़ाएं। पंचमी के दिन माँ स्कंद माता को केले का भोग लगाया जाता है जिससे कि हमारा शरीर स्वस्थ रहे। षष्ठी के दिन माँ कात्यायनी को शहद का भोग लगाया जाता है, इससे हमारा शरीर सुंदर बने और हम आकर्षक बने। न केवल शरीर से आकर्षक बने पर हम जिसके भी सामने जाकर खड़े हों उसको अपने वश में कर लें, हमारे अंदर इतना आकर्षण हो। सप्तमी के दिन माँ कालरात्रि को जो भोग लगाया जाता है वो भोग है गुड़ का। वो भोग इसलिए लगाया जाता है कि शोक और संकट से वो हमें बचाएं, किसी भी प्रकार का असामयिक शोक ना हो जिंदगी में और संकटों से हमारी रक्षा करें। अष्टमी के दिन महागौरी को नारियल का भोग लगाया जाता है, जिससे कि हमारी संतान यदि किसी भी प्रकार के कष्ट में है तो उस कष्ट से वो दूर हो जाए, छूट जाए, उस उस संतान को उस कष्ट से मुक्ति मिले। और नवमी के दिन माँ सिद्धिदात्री को हलवा, चना, पूरी इत्यादि का भोग लगाया जाता है, जिससे कि हमारे घर के अंदर सुख और समृद्धि का वास हो। आशा करती हूँ दोस्तों मैं आपको ये नौ दिनों के भोग के बारे में बताने में समर्थ रही। Okay friends, see you soon, bye.